दीप मॉर्निंग जरा बताइए क्या कुछ हुआ है? कमोडिटी मार्केट में तो कल प्रेशर आया है इक्विटी मार्केट में क्या हुआ है?
अच्छे संकेत आ रहे हैं बाजार के लिए, बाकी बाजारों के लिए, हमारे बाजारों के लिए भी हफ्ते की अच्छी शुरुआत हुई है। आप ये कह सकते हैं मंडे का सेशन बढ़िया रहा। कल हमारे बाजार ने भी एक अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई। पहले एक घंटे में जो गिरावट आनी थी आगे, उसके बाद तो हमने अच्छी रिकवरी दिखाकर दिन की ऊंचाई के पास आप बंद होते हुए दिखे। और ऐसा ही कुछ एक्शन आपने कल अमेरिकी बाजारों में भी देखा। आज सुबह एशिया के बाजारों की भी बात करें तो हाल यहाँ पर इस समय ठीक ठाक आपको दिख रहे हैं। जापान पर हमारी नजर बनी हुई है क्योंकि कुछ ही देर में Bank Of Japan की पॉलिसी आने वाली है और वैसे तो पॉलिसी में कुछ बदलाव नहीं होने वाला है, बट जो इनका यील्ड कंट्रोल है, जिस तरह से Bank Of Japan एक बॉन्ड यील्ड को कंट्रोल करता है, अपर लिमिट सेट करता है, उसमें कुछ बदलाव आ सकते हैं। फिलहाल एक परसेंट का कैप है इनकी बॉन्ड यील्ड पर, बट इस पर थोड़ी रिलैक्सेशन आ सकती है, ऐसा समझने में आ रहा है। साथ ही इनके इन्फ्लेशन मॉनिटरिंग और टारगेटिंग में भी आ, कुछ कमेंट्री आ सकती है, तो देखना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट पॉलिसी है Bank Of Japan की तरफ से जो कुछ ही देर में आपको आती हुई दिखेगी। उससे पहले जो जापान का येन है वो डॉलर के खिलाफ करीब दो हफ्ते की ऊंचाई पर ट्रेड कर रहा है, तो बाजार एक्सपेक्ट कर रहा है कि कुछ तो आ सकता है। पॉलिसी में शायद कुछ बदलाव ना हो, बट बाकी चीजों में कुछ बदलाव आ सकते हैं, एटलीस्ट उस पर कुछ हिंट आ सकता है, तो वहां पर हमारी नजर बनी हुई है। ऑफ कोर्स डाउ में, अमेरिकी बाजारों में कल शानदार एक्शन आपने आते हुए देखा। 500 अंकों का बड़ा उछाल कल डाउ ने आपको दिखाया, दिन की ऊंचाई के आसपास बंद हुआ है। इंट्राडे में तो एक बार के लिए 33,000 का स्तर भी डाउ ने छुआ था। जबरदस्त एक्शन आया। इनफैक्ट जून के बाद का सबसे बड़ा इंट्राडे उछाल आपने डाउ में आते हुए देखा है, तो करीब पांच महीने का सबसे बढ़िया दिन था जहां तक डाउ का सवाल है। इसके अलावा सवा परसेंट की मूव आपने S&P 500 में भी देखी और इस सवा परसेंट मूव के साथ S&P 500 करेक्शन जोन से बाहर आ गया। कल जो हम बता रहे थे ऊंचाई से 10 परसेंट S&P फिसल चुका है, करेक्शन टेरिटरी में आ गया है। इस सवा परसेंट के उछाल के साथ एटलीस्ट वो करेक्शन टेरिटरी से तो बाहर आ गया है। नैस्डैक के लिए भी अच्छा दिन था, सवा परसेंट की मूव यहां पर भी आई। रसल 2000 करीब पौन परसेंट ऊपर था, तो एक अच्छी ब्रॉड बेस्ड रैली, ज्यादातर सेक्टर्स का पार्टिसिपेशन कल आपने अमेरिकी बाजारों में देखा है। बॉन्ड यील्ड ये कल थोड़ी सी बढ़ी है, बढ़कर 4.9 परसेंट के पास आ गई है, बट इसका कल बाजार से रिलेटेड एक्शन नहीं था, बाकी पॉलिसी रिलेटेड एक्शन था जिसकी वजह से बॉन्ड यील्ड में आपने मूव देखी है। कल खबर आई है कि जो अमेरिकन सरकार है वो जो Q4 की बोरोइंग है वो थोड़ा अनुमान से कम करने वाली है। Q4 में करीब 776 अरब डॉलर की बोरोइंग करने वाली है। इससे पहले Q3 में करीब 850 अरब डॉलर की बोरोइंग की थी, तो जो कम रिड्यूस्ड अमाउंट आया है फ्रेश बोरोइंग का, वहां से थोड़ा आपने बॉन्ड यील्ड में मूवमेंट आते हुए देखा है। नेट नेट अच्छी खबर है वैसे बाजार के लिए अगर थोड़ी बोरोइंग कम कर रही है अमेरिकी सरकार, तो इसका मूवमेंट थोड़ा बॉन्ड यील्ड पर था। ऑफ कोर्स बड़ा फोकस तो आज की फेड पॉलिसी पर रहने वाला है।
आज से एफओएमसी की बैठक शुरू हो रही है, कल शाम को फेड की पॉलिसी आएगी। आ, कोई पॉलिसी में तो बदलाव नहीं होने वाला है, लगभग 98 परसेंट जानकार मान रहे हैं कि इस बार स्टेबल पॉलिसी रहेगी। बट इंटरेस्टिंगली दिसंबर के जी के भी जो रेट हाइक अनुमान थे वो फिलहाल सत्ताईस अट्ठाईस परसेंट पर हैं, तो दिसंबर में भी कोई ऐसी बड़ी उम्मीद नहीं है कि शायद रेट हाइक आपको आते हुए दिखे। बट क्या कमेंट्री निकल कर आती है वो इंपॉर्टेंट रहेगा। कल शाम को आने वाली है पॉलिसी तो हमारे लिए तो थर्सडे का रिएक्शन है, बट नॉनदलेस फेड पॉलिसी जब शुरू हो रही है उससे पहले आपने देखा है अमेरिकी बाजार आपको बढ़िया मूड में आते हुए दिख रहे हैं। थोड़ा नतीजों का भी एक्शन बना हुआ है, सेमीकंडक्टर शेयर्स में भी थोड़ा एक्शन आ रहा है, बट नेट नेट कल एक बढ़िया दिन था जहां तक अमेरिकी बाजारों का सवाल है। यूरोप के लिए भी ठीक ठाक दिन था, एक चौथाई से आधे परसेंट की मूव आई है। आज यूरोप का इन्फ्लेशन डेटा आने वाला है, preliminary Q three GDP data आने वाला है, तो वहां पर भी आपको काफी रिएक्शंस आते हुए दिख सकते हैं। ऑफकोर्स जैसा आप बता रही थी, कमोडिटी बाजार में कल आपने बड़ी गिरावट आती हुई देखी है और इसका भी अच्छा एक्शन है। कच्चा तेल आपका करीब साढ़े तीन परसेंट टूटा है, डॉलर इंडेक्स आपका 106 के नीचे एक हफ्ते के निचले स्तर पर आया है। थोड़ा इसराइल हमास युद्ध पर सबका फोकस तो बना है, बट और ज्यादा नेगेटिव डेवलपमेंट्स नहीं हुए हैं। चीन की तरफ से उनका मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई डेटा आने वाला है, उस पर सबकी नजर बनी हुई है। तो ओवरऑल कच्चा तेल कल गिर कर आया है, छियासी डॉलर के आसपास आपको दिख रहा था। सोना यहाँ पर हल्की गिरावट है, 2000 डॉलर के आसपास आपको आते हुए दिख रहा है। बेस मेटल्स में लगातार तेजी है, तीन हफ्ते की ऊंचाई पर कॉपर है, चार हफ्ते की ऊंचाई पर आपको एल्यूमिनियम ट्रेड करते हुए दिख रहा है। बट ओवरऑल आज सुबह आपको डेफिनेटली बेहतर ग्लोबल संकेत दिख रहे हैं। हमारा गिफ्ट निफ्टी शायद इसलिए नहीं रिएक्ट कर रहा है क्योंकि ऑलरेडी कल हमने इस रैली को लीड कर दिया था, global markets ने कैचअप किया है। बट देखते हैं कोई ऐसे खराब संकेत आज सुबह नहीं आ रहे हैं।
हम्म चलिए, so no bad news is actually a good news. धन्यवाद दीप, वो पूरी डिटेल दर्शकों के सामने रखने।